फिल्म के शुरुआत में हमें एक बैकग्राउंड जानकारी से पता चलता है कि यूएस एयरफोर्स ने एक नई योजना बनाई है जो अत्याधुनिक हथियारों और नई तकनीकों से लैस है। इस योजना में उन्होंने 4000 में से सिर्फ तीन पायलट को चुना है, जिनका नाम बेन, हेनरी और कैरा है। जिसके बाद हम उन तीनों को ही उनके एयरक्राफ्ट के साथ देखते हैं जो अपना अभ्यास कर रहे होते हैं, जिनमें वो काफी अच्छा प्रदर्शन करते हैं। आप तीनों अपने कैप्टन जॉर्ज से मिलते हैं जो उन्हें बताते हैं कि अब तक तुम लोगों ने काफी बढ़िया प्रदर्शन किया है, इसलिए तुम्हें एक मिशन दिया जा रहा है जिसमें तुम्हारा एक और साथी होगा और मैं तुम्हें उससे कल मिलवाऊंगा। हेनरी कहता है कि तुम तीनों अपने कला में काफी अच्छे हो, पर जॉर्ज कहता है कि ये तय हो चुका है। अब अगले दिन सभी यूएसएस अब्राहम लिंकन वॉरशिप पर जाते हैं, जहां जॉर्ज तीनों को उनके नए साथी एडी से मिलवाता है, जो एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एयरक्राफ्ट है जिसे मैनुअली भी चलाया जा सकता है और उसे ऑर्बिट नाम के आदमी ने बनाया है। जॉर्ज कहता है कि ये एयरक्राफ्ट काफी टेक्नोलॉजिकली एडवांस है जो बिना पायलट के भी सफर कर सकता है। तुम तीनों को कल इसके साथ उड़ान भरनी है ताकि हम जान सके कि एडी उड़ान भरने के बाद बाकी पायलट्स के साथ कैसा बर्ताव करता है। जिसके बाद तीनों को एक डीवीडी दी जाती है ताकि वो सभी एडी के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर सके कि उसके अंदर कैसे फीचर्स है। पर तीनों के दिल में ये होता है कि भविष्य में कहीं एडी जैसे एयरक्राफ्ट हम पायलट्स की जगह ना ले ले। अब अगले दिन तीनों एडी के साथ अपनी उड़ान भर लेते हैं, जहां एडी के अंदर लगी एआई मशीन तीनों पायलट को अपना परिचय देती है, जिसके बाद तीनों हवा में कलाबाजी करने लगते हैं। पर एडी उनसे भी अच्छा प्रदर्शन करता है, जिस पर सभी हैरान और खुश भी हो जाते हैं। इधर कंट्रोल रूम में जॉर्ज और उसका साथी मार्शल, जो इस वॉरशिप का कैप्टन है, उन्हें जानकारी मिलती है कि म्यांमार के एक शहर की बिल्डिंग में तीन आतंकवादी संगठन के लीडर की मीटिंग होने वाली है, जिस पर जॉर्ज, बेन और बाकियों को अपना मिशन रद्द करके सबसे पहले म्यांमार जाकर बिल्डिंग में धमाका करके आतंकवादी संगठन को खत्म करने को कहता है, जिस पर सभी राजी हो जाते हैं और एडी का काम बस उन्हें देखना होगा ताकि वो सब कुछ अच्छे से सीख सके। पर तभी जॉर्ज को जानकारी मिलती है कि वो बिल्डिंग की छत बहुत ही मोटे लोहे के लेयर से बनी है, जिस पर बेन कहता है कि हमारे मिसाइल इतनी शक्तिशाली नहीं है कि वो इतनी मोटी लेयर तोड़ सके, इसलिए जॉर्ज इस मिशन को रद्द करने को कहता है। पर एडी डेटा एनालिसिस करके कहता है कि यदि बेन अपने एयरक्राफ्ट को काफी ऊपर ले जाकर बहुत ही तेज रफ्तार से नीचे गिरते हुए हमला करे तो मिसाइल को भी उतनी गति मिलेगी जिससे वो लेयर को तोड़ते हुए बिल्डिंग के अंदर चला जाएगा। लेकिन इसमें बेन के उतने पावरफुल जी फोर्स के कारण बेहोश होने की भी संभावना है और यदि ऐसा हुआ तो बेन के साथ साथ आसपास के इलाके के हजारों लोग मारे जाएंगे।
जिस पर जॉर्ज लोगों की जान को खतरे में ना डालते हुए इस मिशन को फिर से रद्द करने को कहता है। पर बेन जवाब देता है कि मुझे अपने आप पर पूरा भरोसा है, मैं इस मिशन को पूरा करके ही रहूंगा। और ये कहकर वो अपने एयरक्राफ्ट को ऊपर ले जाकर बहुत ही तेज से गिरते हुए हमला करता है, जिससे मिसाइल सीधे बिल्डिंग के अंदर चली जाती है और बेन हिम्मत करके फिर से ऊपर आ जाता है और धमाके के कारण वो आतंकवादी भी मारे जाते हैं और ये मिशन पूरी तरह से सफल हो जाता है, जिससे सभी एकदम खुश हो जाते हैं। अब जब सभी वहां से वॉरशिप पर आ रहे होते हैं कि तभी एडी के ऊपर बिजली गिर जाती है, जिससे उसके फंक्शन ठीक से काम नहीं करते हैं और अब वो सीधे क्रैश करने ही वाला होता है कि भाग्य से वो अपने आप को संभाल कर सेफ लैंडिंग करता है। अब अगले दिन टिम नाम का एक आदमी एडी को रिपेयर कर रहा होता है कि तभी वहाँ बेन आ जाता है, जो टिम से सवाल करता है कि एडी ठीक तो है या फिर इसमें कुछ खराबी आ गई है, जिस पर टिम उसे एक शॉकिंग जानकारी देता है कि जब से इसे झटका लगा है इसका यह ठीक से काम नहीं कर रहा, ये अपने आप ही अपना डेटा बना रहा है, इसे ठीक करने में मुझे काफी समय लग सकता है और तब तक मेरा सुझाव है कि इसे किसी भी मिशन पर ना भेजा जाए। इसलिए बेन तुरंत जॉर्ज के पास आकर कहता है कि हमें एडी को कुछ दिनों के लिए बंद कर देना चाहिए जब तक ये पूरी तरह से ठीक ना हो जाए। जिस पर जॉर्ज बेन को निश्चित रहने को कहता है कि तुम चिंता मत करो, जब तक हमारी तसल्ली ना हो जाए कि ये युद्ध में लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार है, हम इसे यही रखेंगे। जिस पर बेन खुश हो जाता है। जॉर्ज फिर उनसे कहता है कि तुम तीनों कुछ दिनों की छुट्टी ले सकते हो, मैंने तुम सभी की थाईलैंड ट्रिप का सारा इंतजाम कर दिया है। जिसे सुनकर बेन खुश हो जाता है। जिसके बाद वो तीनों थाईलैंड ट्रिप के लिए निकल जाते हैं। अब कुछ दिन थाईलैंड में बिताने के बाद तीनों को इमरजेंसी मिशन के लिए बुलाया जाता है, जहां जॉर्ज बेन से कहता है कि हमें सूचना मिली है कि ताजिकिस्तान के एक गांव में रह रहे आतंकवादियों को एक बहुत ही खतरनाक परमाणु मिसाइल मिली है जो दुनिया के लिए खतरा साबित हो सकता है, इसलिए तुम सभी को वहां जाकर उस मिसाइल को विस्फोट करना होगा। पर घबराने की कोई बात नहीं है, वहां आम इंसान रहते हैं और इस युद्ध में एडी भी तुम्हारे साथ होगा। जो सुनकर बेन एकदम घबरा जाता है, इसलिए वो उससे कहता है कि तुम एडी को कैसे ले जा सकते हो, टीम ने कहा था कि इसे रिपेयर करने में काफी समय लगेगा। जिस पर जॉर्ज कहता है कि हमने टीम का तबादला कर दिया है, लेकिन सारी जांच करने के बाद ही एडी को इस मिशन के लिए तैयार किया गया है। पर बेन को अब डर होता है कि एडी कुछ गड़बड़ ना कर दे। आप सभी ताजिकिस्तान के लिए निकल जाते हैं, पर थोड़ी दूर आते ही कैरा को पता चलता है कि उस गांव में लोग रहते हैं जिनकी तादाद 500 से 1000 के करीब है और परमाणु मिसाइल फटने से उन पर उसका बुरा असर होगा, जिससे उनकी जानें भी जा सकती है। और वहीं हवा इतनी तेज है कि सारा धुआं कल तक पाकिस्तान पहुंच जाएगा। इसलिए बेन जॉर्ज से संपर्क करके कहता है कि हमें इस मिशन को रद्द करना होगा, क्योंकि आप लोगों को गलत जानकारी मिली थी कि वहाँ लोग नहीं है।
अगर हमने हमला कर दिया तो सभी लोग मारे जाएंगे। जिस पर जॉर्ज इस मिशन को रद्द कर देता है, पर एडी कहता है कि मैं इस मिशन को पूरा करूंगा और ये कहकर वो अकेले ही वहां जाने के लिए निकल जाता है और उस इलाके में पहुंचते ही आतंकवादी उस पर हमला करने लगते हैं। जॉर्ज अब कहता है कि एडी को बचाओ, उसमें सरकार के अरबों रुपए लगे हैं, इसलिए सभी उसे कवर देने जाते हैं, पर आतंकवादी सभी पर हमला शुरू कर देते हैं, इसलिए मजबूरन उन्हें परमाणु मिसाइल को विस्फोट करके सभी को खत्म करना पड़ता है, जिसके चपेट में निर्दोष लोग भी आ जाते हैं। और अब सभी वापस वर्कशॉप की तरफ आ रहे होते हैं, पर तभी एडी बेन से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं जा रहा, मुझे अपने डेटा से और भी कई दुश्मनों की जानकारी मिले है और मेरे पास अब भी नाइन मिसाइल है, इसलिए मैं उन्हें खत्म करने जा रहा हूँ। बेन उसे ऐसा करने से मना करता है, पर वो बात माने बगैर वहाँ से चला जाता है और अपना संपर्क भी वॉरशिप के कंट्रोल से तोड़ देता है। इसलिए अब बेन तुरंत जॉर्ज से संपर्क करके उसे सारी बात बताकर कहता है कि मैं एडी को एक बार फिर से समझाऊंगा, यदि वो नहीं माना तो मजबूरन मुझे उसे खत्म करना होगा। जिस पर जॉर्ज कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए एडी को कुछ नहीं होना चाहिए। वहीं जॉर्ज ऑर्बिट को फोन करके कहता है कि तुरंत एडी को नियंत्रित करके वॉरशिप पर लेकर आओ, इसलिए ऑर्बिट भी काम पर लग जाता है। इधर हेनरी एडी के सबसे नजदीक होता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि वापस वॉरशिप चलो, लेकिन वो नहीं सुनता, इसलिए हेनरी उस पर मिसाइल छोड़ देता है, पर वो एडी को नहीं लगती। लेकिन इससे हेनरी का बैलेंस बिगड़ जाता है, जिससे उसका एयरक्राफ्ट एक पहाड़ से टकरा जाता है, जिससे बेचारी हेनरी की मृत्यु हो जाती है, जिसे देख कैरा और बेन एकदम दुखी हो जाते हैं। वहीं हेनरी का एयरक्राफ्ट रशिया के पहाड़ पर टकराया होता है और अब रशियन अपने देश में अनजान एयरक्राफ्ट की घुसपैठ से उस पर हमले की तैयारी शुरू करने लगते हैं। वहीं इस तरफ हेनरी के एयरक्राफ्ट का मलबा कैरा के एयरक्राफ्ट से टकरा जाता है, जिससे उसका एक इंजन काम करना बंद कर देता है। इसलिए बेन कैरा को वॉरशिप पर वापस भेज देता है। वहीं एडी का फ्यूल खत्म होने ही वाला होता है, इसलिए वो आकाश में बने फ्यूल स्टेशन पर फ्यूल भरने आता है, पर उसकी आइडेंटिटी डिलीट कर देने के कारण उसे फ्यूल नहीं मिलता, इसलिए वो फ्यूल के पाइप को तोड़कर फ्यूल भरने लगता है। इधर दुर्भाग्य से कैरा का दोनों इंजन खराब हो जाता है, जिससे उसे इमरजेंसी अलर्ट आने लगते हैं कि ये एयरक्राफ्ट विस्फोट होने वाला है, इसलिए तुरंत यहाँ से बाहर निकलो। इसीलिए कैरा एयरक्राफ्ट से बाहर आकर अपना पैराशूट खोल लेती है और अब देखते ही देखते एयरक्राफ्ट विस्फोट हो जाता है, पर उसके मलबे पैराशूट से टकरा जाते हैं, जिससे कैरा सीधे नीचे गिरने लगती है। वहीं जॉर्ज को भी इसकी खबर लग जाती है, जिससे वो एकदम घबरा जाता है कि एयरक्राफ्ट उत्तर कोरिया में गिरा है, जिससे वो भी उन पर हमला कर सकता है, इसलिए वो कैरा को बचाने के लिए वहाँ कोई मदद नहीं भेजता। वहीं कैरा नीचे गिरते हुए भाग्य से एक पेड़ से लटक कर बच जाती है।
दूसरी तरफ बेन भी फ्यूल स्टेशन के पास आ जाता है, जहां उसे एडी दिखाई देता है। बेन उसे वापस चलने को कहता है, लेकिन एडी अब भी मना करते हुए कहता है कि मेरे पास मिलिट्री की टॉप सीक्रेट फाइल है जो ये बताती है कि देश के दुश्मन कौन कौन है और उसके पास कितने हथियार है। जिस पर फिर बेन कहता है कि ये सब बस अंदाजा लगाया गया है, सच्चाई नहीं है। पर एडी उसकी बात को अनदेखा करते हुए वहां फैले फ्यूल में आग लगा देता है, लेकिन बेन सही समय पर वहां से हट जाता है। इधर कैरा कोरिया के एक छोटे गांव में आ गई होती है, पर तभी एक बच्ची उसके हाथ में गन देखकर शोर मचाने लगती है, इसलिए कैरा वहां से भाग जाती है। वहीं दूसरी तरफ एडी और बेन पर रशिया के एयरक्राफ्ट हमला कर देते हैं, लेकिन वो दोनों उन एयरक्राफ्ट को खत्म कर देते हैं। पर इसमें एडी का फ्यूल पाइप कट जाता है, जिसके कारण उसमें आग लग जाती है। बेन उसे समझाता है कि मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा, वरना तुम यहाँ मारे जाओगे। जिस पर अब जाकर एडी बेन की बात मान लेता है। बेन अब जॉर्ज से कहता है कि तुम वॉरशिप पर नहीं आ सकते, मेरा एक इंजन खराब है, हमें इमरजेंसी लैंडिंग की कोई दूसरी जगह बताओ। जिस पर वो कहता है कि अलास्का में मेरा एक दोस्त ब्रूक है, वो एक सुरक्षित केंद्र को जानता है, तुम वहाँ चले जाओ। जिसके बाद बेन उससे कैरा के बारे में भी पूछता है, जिस पर जॉर्ज उसे झूठ कहता है कि वो यही आ रही है। पर एडी बेन से कहता है कि जॉर्ज झूठ कह रहा है, कैरा वहाँ नहीं आ रही है, उसका विमान दरअसल कोरिया में क्रैश हुआ है, लेकिन उसके मरने की अभी कोई खबर नहीं मिली है। जिसे जानकर बेन घबरा जाता है, पर उसके एयरक्राफ्ट में इतनी क्षमता नहीं होती कि वो कोरिया जा सके, इसलिए वो अलास्का जाने का तय करता है। पर वहां पहुंचते ही उसका दोनों इंजन खराब हो जाता है, जिससे वो क्रैश लैंडिंग करता है। पर भाग्य से वो बच जाता है, जहां उसे बस थोड़ी सी खरोच आई होती है। जिसके बाद ब्रुक बेन के घाव को देखकर कहता है कि तुम्हें टांके की जरूरत पड़ेगी, पर वो टांके कहने के बाद बेन को किसी तरह का इंजेक्शन लगाने लगता है। बेन उसे मना भी करता है, पर जबरदस्ती ब्रुक उसे वो इंजेक्शन लगाने लगता है, लेकिन अंत में बेन उसे धक्का दे देता है, जिससे इंजेक्शन उसे ही लग जाती है, जिससे वो तड़पने लगता है, मानो उसमें जहर हो, जिससे ब्रुक की वहीं मृत्यु हो जाती है। जिसे देख बेन एकदम घबरा जाता है, यानी कि जॉर्ज ने उसे जानबूझकर यहाँ भेजा था ताकि बेन की मृत्यु हो जाए, क्योंकि वो एडी को मारना चाहता था। इधर कैरा के पीछे कुछ सोल्जर्स पड़ जाते हैं जो स्नाइपर से उसे शूट कर देते हैं और वो सीधे उसके कंधे पर लगती है, पर फिर भी वो हिम्मत करके वहां से भाग जाती है। दूसरी तरफ और भी एडी के पास आता है, जिसे एडी की मेमोरी डिलीट करने का आदेश मिलता है, पर जैसे ही वो एडी के एआई को ऑन करता है, एआई उससे कहता है कि मैं जानता हूँ तुम यहाँ क्या करने आए हो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है, मेरे पास कुछ सीक्रेट जानकारी है, इसलिए तुम मेरा डेटा इरेज कर दो।
जिसे सुनकर ऑर्बिट खुश हो जाता है कि एडी के अंदर अब भी भावनाएं हैं। फिर तभी वहाँ बेन गन लेकर आ जाता है जो सभी को हथियार नीचे करने को कहता है, पर एक आदमी उस पर हमला कर देता है, लेकिन बेन उसे ही शूट कर देता है। पर मौका देख के सभी वहाँ से भाग जाते हैं, जिसके बाद बेन ऑर्बिट से कहता है कि एडी को ठीक करो, मुझे इस पर सवार होकर कोरिया जाना है। जिस पर ऑर्बिट ऐसा करने के लिए तैयार हो जाता है और एडी को ठीक भी कर देता है। जिसके बाद बेन एडी पर सवार होकर अलास्का से निकल जाता है। वो अब मार्शल को फोन करके सारी बात बताता है कि जॉर्ज ने हमें मारने की कोशिश की है, इसलिए मार्शल तुरंत जॉर्ज के पास अरेस्ट वारंट लेकर आता है। पर वो मार्शल से कुछ समय मांगकर बाथरूम में जाता है, जहां वो प्रेसिडेंट को फोन करता है। लेकिन प्रेसिडेंट उससे कहते हैं कि जब तुम्हें पता था कि एडी युद्ध के लिए तैयार नहीं है तो तुमने उसे अनुमति कैसे दी, मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। इसलिए अब जॉर्ज के पास कोई रास्ता ना होने पर वो बाथरूम में ही खुद को शूट करके आत्महत्या कर लेता है। इधर बेन एडी पर सवार होकर कोरिया आ जाता है, जहां भाग्य से सैरा अब भी जीवित होती है और छुपकर सोल्जर्स पर हमला कर रही होती है। बेन फिर उन सोल्जर्स पर एडी की आखिरी मिसाइल्स दाग देता है, जिससे कई सारे सोल्जर्स मारे जाते हैं। और फिर बेन एडी से उतरकर कैरा के पास आता है, पर तभी एक सोल्जर उन पर स्नाइपर से हमला करता है, लेकिन बेन उसे भी शूट कर देता है। जिसके बाद बेन और कैरा दोनों वहां से भागने लगते हैं, लेकिन तभी उनके पीछे कोरियन मिलिट्री हेलीकॉप्टर पड़ जाती है, जिससे एडी उस पर गोलियां चलाने लगता है, लेकिन इससे उसे कुछ नहीं होता। इसलिए फिर वो बेन को अलविदा कहकर खुद को उनके हेलीकॉप्टर से टकरा देता है, जिससे दोनों विस्फोट हो जाते हैं, जिसे देख बेन थोड़ा दुखी हो जाता है। और फिर तभी वहां भागे से मार्शल का भेजा हुआ एयरक्राफ्ट आ जाता है, जिसे देख बेन और कैरा एकदम खुश हो जाते हैं। अब मूवी के आखिरी सीन में सभी पायलट्स हेनरी को श्रद्धांजलि देते हैं, जिसके बाद बेन कैरा को शादी के लिए प्रपोज करता है, क्योंकि वो मन ही मन उसे पसंद करता था, जिस पर वो मान भी जाती है। और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।